राधे राधे भक्तों, आप सभी को जय एकादशी की ढेरों सारी शुभकामनाएं। इधर आपके प्यारे से लाडले के लिए बन रहे हैं भोजन। तो गोलू बाबू और सारे बच्चों के लिए दोपहर का भोजन बन रहे हैं। तो आज बनेगा हींग वाला आलू की सब्जी, साथ में पूरी और बनेगा खीर। तो इधर दूध को गर्म कर लिया मैंने। कढ़ाई को गर्म करने के बाद तेल में थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग का छौंका लगा के टमाटो को डाल दिया है। टमाटो थोड़ा सा गलने के लिए मैंने हल्दी और नमक का प्रयोग किया है। साथ में मैंने थोड़ा सा अदरक को कूट के डाल दिया है। दो तीन मिर्ची डाली हूँ, एकदम से तीखा वाला मिर्ची नहीं है, हल्का सा तीखा है ये हरी मिर्च। साथ में मैंने आटा भी लगा दिया है और आलू की सब्जी के लिए आलू को उबाल के रख दिया। अभी इनका टकला कर देती हूँ <laughs> मतलब छिलका निकाल लेते हैं। आलू को छिलका निकाल के अभी मसाला के साथ अच्छे से दो तीन मिनट भून लूँगी। ये वाला सब्जी ना बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। अभी आप बोलोगे आप एकादशी में ऐसे खाना बनाते हो ठाकुर जी के लिए? हाँ भाई, क्योंकि एकादशी के दिन भी हमारे बच्चे पेट भर के खाना खाते हैं स्वाद अनुसार। जैसे हमारे बच्चे का तो एकादशी होते नहीं है, तो मैं एकादशी को अपने ठाकुर जी के लिए और बच्चों के लिए आलू की सब्जी, पूरी, रोटी, जिस दिन जो मन होता है वो बना देती हूँ। सब चावल का कुछ नहीं बनते हैं। ऊपर से मैंने आलू की सब्जी के अंदर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाल दिया। तो चलिए आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। ये ना शकरकंद है, मीठा वाला आलू, तो इसको मैंने उबाल के रख दिया। ये भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, तो ये हम पाएंगे इसलिए अलग से निकाल के रखा है। और आप मिले आपके प्यारे से लाडले से। देखिए लाडले को अभी बेफल लेके बैठे हैं और अपना नया कपड़ा लेके बैठे हैं, स्नान करने के लिए जाना है। तो आज ना लाइन पे सारे बच्चे बैठ गए हैं, गोलू बाबू ऊपर रह चुके हैं। बाबा जल का तैयारी कर रहे हैं। तो इधर नीचे हमारे केशव और हमारे रमन बाबू, साथ में कुंज बाबू, तीनों बैठ चुके हैं क्योंकि इनको पहले स्नान करना है। तो बाबा जल का तैयारी कर रहे हैं, साथ में फूल लेके आए तो वो सब चुन रहे हैं क्योंकि कांटा वगैरह रह जाते हैं ना फूलों में, तो ये सब निकालना पड़ता है। और दिखाती हूँ आपको दीदी क्या कर रहे हैं। दीदी बना रहे हैं सभी बच्चों के लिए नया पोशाक, कपड़ा बन रहे हैं हमारे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए। तो ये कॉटन में बन रहे हैं क्योंकि अभी गर्मी हमारे इधर बहुत आ चुके हैं और कॉटन में ज़्यादा कपड़ा हम ठाकुर जी को पहनाते हैं, हमारे बच्चों को पहनाते हैं। तो बड़े बच्चों का तो मिल जाते हैं रेडीमेड, जैसे आपके लाडले देखिए दीदी के साथ वो भी देख रहे हैं किस तरह से दीदी बना रहे हैं और बीच बीच में दीदी का प्यार ले रहे हैं। तो ये हमारे लड्डू बाबू के लिए पोशाक बन के रेडी हो चुका है। कॉटन के अंदर बने हैं, कंफर्टेबल जैसे रहे बच्चों के। तो सारे बच्चे छोटे बच्चों का इसी तरह से बनेगा, मैं बाद में दिखाती हूँ आपको। तो अभी दर्शन करिए आपके प्यारे से लाडले का स्नान दर्शन। तो आज सिंपल सा जल से स्नान कर रहे हैं क्योंकि आज पंचमी वगैरह नहीं लगाना है उनको।
बोल रहे मैया आज मुझे दही से नहीं स्नान करना है, मुझे सिर्फ फूल और जल से स्नान करना है, क्योंकि होली आ चुके हैं तो उसको जल के बहुत टाइम स्नान करवाना है आ, बाबा को। तो इसलिए बैठे हैं अपने फूल लेके और जल लेके। और सबसे एक राज की बात बोलूँ आप सभी को, पापा जब स्नान करवाते हैं ना तो गोलू बाबू को बहुत आनंद आते हैं, क्योंकि बाबा तो एकदम हाथों में धीरे धीरे स्नान करवाते हैं। पूरा एक बाल्टी जल जो है स्नान के लिए हमारे बाबू यूज़ करते हैं। <laughs> क्योंकि उसको बहुत स्नान करने का मन रहता है, बैठे ही रहते हैं, बैठे ही रहते हैं और बाबा उसको नहलाते रहते हैं। हाँ, ठंडी के बात अलग है, लेकिन अभी गर्मी है तो उस हिसाब से हम स्नान करवाते हैं, तो इसीलिए। और उनका चमक तो देखिए, जब स्नान करते हैं ना चमक अलग ही आ जाते हैं मुखमंडल में उनका। और सारे बच्चों का स्नान जब आ, एक बाल्टी में दो दो बच्चे स्नान कर लेते हैं, लेकिन इनको तो फुल बाल्टी चाहिए। और इधर मैया क्या कर रही है, दर्शन करिए। मैं बना रही हूँ सारे बच्चों के लिए पूरी, इधर खीर बन रही है सेवई का। तो चलिए गर्मा गर्मा पूरी तेलते हैं और भोग लगाते हैं। तो भोग लगाने के बाद फिर आपको दर्शन करवाएंगे। और हाँ, हमारे प्यारे से बच्चों का श्रृंगार भी दीदी करवा रही है, क्योंकि देखिए मैं एक साथ तो काम सभी नहीं कर पाती हूँ, तो सब मिल के हम एकादशी हो या रोज़ का सेवा सब मिल के करते हैं, बहुत आनंद भी लगते हैं। और गोलू बाबू का तो देखने का <laughs> मन सबको बहुत होता है। दर्शन करिए आपके प्यारे से लाले। पहले मैं इतना लगा देती हूँ, आरती वगैरह हो चुका है, लेकिन मैं इतना लगाना भूल गई थी। तो मिलिए आपके प्यारे से लाल से, हमारे दुलाल से। <laughs> देखिए कि इतना मुस्कुरा रहे हैं आज। आज इन्होंने तो पीला वस्त्र धारण किया है और बहुत अच्छे बच्चे हैं मेरा। आज पगड़ी भी बांधा है, लेकिन मैया को थोड़ा सा भी तंग नहीं किया। दस मिनट में उन्होंने अपना पूरा श्रृंगार कंप्लीट कर लिया था। हमारे गोलू बाबू तो बहुत नटखट हुए, उनको तो श्रृंगार करना में इतना कंटाल आते हैं, मैं क्या बोलूँ। इधर दर्शन करिए आज के महाप्रसादम की। और हमारे बाबू जब भी भी श्रृंगार करते हैं ना, हमारे बिहारी बाबू, तो उनके पास एक मैं आईना ज़रूर रखती हूँ, क्योंकि उनको ना हमेशा निहारते रहना है खुद को, क्योंकि इतना सुंदर लगते हैं भाई, मेरा तो नज़र ही लग जाते हैं। मैं रोज़ रोज़ उनको इतना इतना काला टीका लगाती हूँ, जब भी मैं पलकें उठाती हूँ तो नज़र मेरा ही लगता है <laughs> मेरे लाल को, पता नहीं क्यों। देखियो हमारे बाबू का प्रसादम दर्शन करो, सब लोग बोलो महाप्रसादम की जय। तो हमारे बाबू बहुत सुंदर लग रहे हैं ना, तो आप ज़रूर कमेंट पे बताना आज का श्रृंगार दर्शन आपको कैसे लगा। और प, सब उसके बाद फिर मैं मिलाती हूँ आपके प्यारे से लाडले से। लाडले भी अपने भोजन लेके बैठे हैं भाई। <laughs> सभी बच्चे अभी भोजन कर रहे हैं। तो मिलिए आपके लाल से। देखिए, उनको सब्ज़ी तीखा लग गया, इसलिए खीर से आज <laughs> पूरी खा रहे हैं। ऐसे ही करते हैं हमारे बाबू, क्योंकि उसको जिस दिन जो मन होता है उस दिन वही पाएँगे। इधर बैठे हैं आपके प्यारे से लाडले, तो केशव का भोजन हो गया है पहले। केशव अभी बैठे हैं, साथ में रमन बाबू बैठे हैं और कुंज बाबू बैठे हैं। तो ये चारों बैठ के अपना अपना गप्पे लड़ा रहे हैं। छोटे बच्चों का भी दर्शन करवाती हूँ, थोड़ा रुको। हम्म अभी इन बच्चों का दर्शन कर लो, उसके बाद फिर छोटे बच्चे का दर्शन करेंगे। हरे कृष्णा। तो अभी शाम हो चुका है और मैं आ चुकी हूँ मंदिर में। अभी हम आरती करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आरती करना। सबसे पहले जैसे आपको पता है, मैं पंचम आरती एक ही बार करती हूँ पंचदीप से। तो अभी शाम के टाइम पे आज आरती करती हूँ। दोपहर को टाइम नहीं मिला था तो आप भी आइए हमारे साथ आरती करते हैं। तो दिन में एक बार कपूर का आरती ज़रूर करना चाहिए, इसलिए मैं शाम को कपूर थोड़ा सा डाल देती हूँ आरती के अंदर। आइए महाआरती करते हैं और आनंद लेते हैं। तो भक्तों, आरती हो चुका है। अभी सबको मैं गुलाल लगाती हूँ, क्योंकि अभी तो जैसे पता है बसंत उत्सव चालू हो चुका है और हमारे ठाकुर जी के साथ तो हमें रंग रोज ही खेलना है है ना? तो इसलिए आज बसंत उत्सव के तरह हम आज भी रंग लगाएँगे। और गोलू बाबू को देखिए, मैया ने थोड़ा सा डांटा था क्योंकि भोजन ना बहुत लेट कर रहे थे, इसलिए मैं मैया ने थोड़ा सा डांटा तो पूरा मुँह में कपड़ा लगा के बैठे हैं ओढ़नी ढाक के, उसको दर्शन नहीं देना है इसीलिए। लेकिन मैया भी नहीं छोड़ती है, मैया को भी दर्शन लेना है, इसलिए उनका जो घूंघट है वो उठा के मैंने उनको रंग भी लगाया और उनका दर्शन भी किया। सारे बच्चों का भी मैंने अभी आरती कर लिया है, साथ में उनको गुलाल भी लगा दिया है। और सारे बच्चे आज बहुत खुश है और आज सभी बच्चों को मैंने अपने हाथों से मोगरा का माला बना के पहनाया हूँ। मुझे तो बहुत आनंद लगता है जब मैं कुछ भी बनाती हूँ मेरे बच्चों के लिए। लेकिन गोलू बाबू को आज बना के नहीं दिया, क्योंकि गोलू बाबू आज मैया को बहुत तंग किया है, बहुत मतलब बहुत। आइए अभी तुलसी मैया को दीपदान कर देते हैं, फिर गोलू बाबू और सारे बच्चों से मिलाते हैं, है ना। मैया को दीपदान करने के बाद हम आरती लेंगे और उसके बाद प्रसादम दर्शन करेंगे। गोलू बाबू को भी मैं आपको दिखाती हूँ। इतना दुष्ट हो गए, इतना दुष्ट हो गए। ये देखिए मिली आपके लाल से। देखिए आज तो वाइट और पिंक का कपड़ा पहने हैं। अभी ना गोलू बाबू और केशव ना सेम सेम कपड़ा पहनते हैं, लेकिन केशव थोड़ा सा हाथ वाला पहनते हैं और गोलू तो अपने स्टाइल से भाई पहनते हैं हाथ कार्ड वाला। और इधर आपके प्यारे से रमन बाबू, कुंज बाबू, और इनसे तो आप मिल ही चुके हो दोपहर को। गुलाल लगा के इनका गाल तो है और भी गुलाल गुलाल हो गए। <laughs> पी लिए हमारे श्यामाजू से, <laughs> सी जी से हमारे प्यारे सी लाडली। इधर घनश्याम तो अपना संगीत में ही व्यस्त रहते भाई। इधर हमारे लाडो रानी <laughs> कितना क्यूट लग रहे हैं ना। दीदी ने आज देखिए सभी का पोशाक बनाया है, बहुत सुंदर लग रहे हैं आज सारे बच्चे। आपको कैसे लगा इनका दर्शन ज़रूर मुझे बताना। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना और कमेंट करके मुझे अवश्य ही बताना कि आपको सिंगर दर्शन कैसा लगा आज का। और मिल ये आपके प्यारे से प्यारे से बच्चों से। <laughs> चलिए आज का व्लॉग यहीं पे विश्राम देते हैं, फिर मिलते हैं। हरे कृष्ण।